ये दूसरों की बहन बेटियों की इज्जत करना क्या जाने, जब ये अपने राजनीतिक स्वार्थ में अपनी खुद की बेकसूर पत्नी तक को भी छोड़ चुके हैं।
दो हज़ार चौदह के चुनावों में नरेंद्र मोदी की पत्नी को लेकर विरोधियों ने जमकर हमले बोले थे, लेकिन इस बार के चुनाव में यह मुद्दा पहली बार उठा। जिस मायावती पर पीएम मोदी के तेवर बाकी विरोधियों के बनस्बत कुछ नर्म थे, उन्हीं मायावती ने मोदी पर सबसे तीखा हमला बोला।
मुझे तो ये भी मालूम हुआ है कि BJP में खासकर विवाहित औरतें अपने आदमियों को श्री मोदी के नज़दीक जाते देखकर ये सोच भी काफ़ी ज़्यादा घबराती रहती हैं कि कहीं ये मोदी अपनी औरत की तरह हमें भी अपने पतियों से अलग ना करवा दे।
प्रेस कॉन्फ्रेंस में मायावती ने पीएम की पत्नी को लेकर उन्हें घेरा, तो कुछ देर बाद एक चुनावी रैली में गालियों को लेकर पीएम मोदी की शिकायत पर मुंह खोला। मायावती के मुताबिक ये गालियां जायज है।
ये अपनी चुनावी जनसभाओं में जनता को ये भी बता रहे हैं कि मुझे विपक्षी दल मिलकर आए दिन नई नई गाली दे रहे हैं, जबकि ये स्वाभाविक ही है कि किसी भी व्यक्ति को गाली तभी दी जाती है जब वह गाली खाने का काम करता है।
मायावती के इस हमले से BJP तिलमिला गई है। दिग्गज नेता मायावती को गेस्ट हाउस कांड की याद दिलाकर पूछ रहे हैं कि तब जो हुआ था क्या वही महिला का सम्मान था।
Absolutely disappointing and shocking, if I can say this, for her to speak so ill about the Prime Minister, about the Prime Minister's personal life, and about women in the B J P. Behan Mayawati, please be assured, we are all absolutely safe, secure, and have very good professional relationships in our party.
ये कहते हैं चोर चोर मौसेरे भाई, चोर की दाढ़ी में तिनका। जो जिस रास्ते से गुजरता है वो उसको वही दिखाई पड़ता है। जिनके साथ घटना घटी थी, कम से कम मायावती को ये ख्याल रखना चाहिए था कि जिनकी गठबंधन में गई हैं उनके लोगों ने उनके साथ क्या किया था। मुझे लग रहा है वही उनको दिखाई पड़ रहा है।
यूपी की जंग में महागठबंधन ने भले ही कांग्रेस को अलग थलग कर दिया हो, लेकिन जुबानी हमलों की इस जंग में कांग्रेस उसका पूरा साथ दे रही है।
परसों हमने छप्पन गालियां, अब तक छप्पन गालियां हमने जितनी भी बकी कांग्रेस और बाकी विपक्ष ने मोदी जी के लिए वो हमने बताई थी।
अब लगभग सौ होने को आई। चार दिन में इतनी गालियां बढ़ी।
पिछले पांच साल से आपने देखा संवाद का स्तर उन्होंने किस जगह ले आए। कांग्रेस की विधवा, मैं उदाहरण देना चाहता हूं, ज़्यादा नहीं बताऊंगा, लेकिन आपको मालूम है किस स्तर पे ये ले आए हैं संवाद। तो उसके बाद क्या होता है, हम लोग कॉम्पिटिटिव स्पेस में हैं, प्रतियोगी हैं सब एक दूसरे के। हमें लगता है अगर गाली देकर वोट मिल रहा है कहीं तो ये ना हो हमें नुकसान हो जाए।
चुनावी समर के बीच ही पीएम मोदी ने मायावती के प्रति सहानुभूति दिखाते हुए कहा था कि अखिलेश और कांग्रेस उन्हें धोखा दे रहे हैं, लेकिन सेंधमारी की कोशिश से मायावती इस कदर भड़केंगी, ये अंदाजा शायद उन्हें नहीं रहा होगा।